हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं aws। तो दोस्तों यहाँ पर हम IAM user create करने वाले हैं और custom password के साथ। तो दोस्तों इस यूज़र को हम क्यों क्रिएट करते हैं IAM user को, क्योंकि परमिशन सेट करने के लिए। अगर आप रूट पर हैं, रूट यूज़र है, तो आपको सारी परमिशंस होती, होती हैं डिलीट वगैरह करने की सब। लेकिन हम चाहते हैं एक ऐसा यूज़र उसको सिर्फ इंस्टांस ही क्रिएट करना पड़े, वो कर पाए और एक दो चीज़ और कर पाए इसमें, ठीक है, डेटाबेस क्रिएट कर पाए, बाकी कुछ नहीं। तो इस तरह से जो परमिशंस आप देना चाहते हैं यूज़र को, तो आप IAM user का यूज करेंगे, यानी कि इसको क्रिएट करेंगे, ठीक है। कंपनी से जब आपको मिलेगा तो IAM user ही मिलेगा, या आप किसी को देना चाहेंगे, आप काम कर रहे हैं तो IAM user में परमिशन सेट करके दे सकते हैं। तो हम जाएंगे यहाँ पर यूजर्स पर और यूजर्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम ऐड यूजर, यूजर्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ मैं क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ देंगे हम यूजर का नाम। लास्ट वीडियो में मैंने क्या समझाया था आपको, मैं इसका नाम देता हूँ I am use Ajay. Last video में मैंने नीचे वाला समझाया था प्रोग्राम, प्रोग्रामेटिक, लेकिन अब हम जा रहे हैं इनेबल कंसोल एसेस ऑप्शन, ठीक है। मैं नीचे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर कस्टम, अगर आप कस्टम नहीं देना चाहते तो ओके कर दीजिए, लेकिन मैं यहाँ पर custom password बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं custom password पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं एक पासवर्ड यहाँ पर बना लूँगा। आप अपने हिसाब से पासवर्ड लगा सकते हैं, ठीक है, आप अपने हिसाब से पासवर्ड इसमें सेट कर सकते हैं। New password at next sign, okay, मैं क्लिक कर लेता हूँ, तो अभी क्लिक नहीं हो रहा है, तो मैं इसमें ऐसा कर लेता हूँ कि यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उसको देखते हुए फॉलो करता हूँ और फिर मैं पासवर्ड लिख लेता हूँ। ओके, चलिए मैं don't save. तो मैं अभी परमिशंस में ये ऑप्शन यूज नहीं करूँगा, ऐड टू यूजर ग्रुप ये यूज करने जा रहा हूँ, कॉपी परमिशन नहीं करने जा रहा हूँ, मैं अटैच पॉलिसी डायरेक्टली, बहुत सारी पॉलिसीज यहाँ पर गिवन है, उसी में से एक पॉलिसी में एडमिनिस्ट्रेटर एक्सेस ले लेता हूँ, जो कि वो रूट यूजर जैसे आप, आप लॉगिन होते हैं उसी तरह से उसको सारी परमिशन होती है, ठीक है। लेकिन ये मैं जल्दी में बनाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ परमिशन सेट कर सकते हैं आप कि कितना इसको परमिशन है, क्या क्या कर सकता है aws। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटर एक्सेस और एक IAM user change password, दो चीज़ यहाँ पर पॉलिसीज मेरी सेट हो गई है। तो मैं यहाँ टैग पर ऑप्शनल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा कंसोल साइन इन डिटेल्स है, यहाँ पर एक आपको यूआरएल मिला है, इसको कॉपी कर लीजिएगा। जब भी आप लॉगिन करेंगे तो आप इसको ब्राउजर पर पेस्ट कर देंगे, तो यहाँ पर एक आईडी नंबर मिला आपको, वो ऑटोमेटिकली अपने आप फिल्ड हो जाएगा। तो मैं ईमेल साइन इन इंस्ट्रक्शन पर क्लिक अगर करता हूँ तो वो इस तरह से आ जाएगा, ठीक है।
चलिए मैं इसको बंद कर लेता हूँ, नीचे यहाँ डाउनलोड कर लेता हूँ, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मेरे पास डाउनलोड हो जाएंगी। ठीक है, तो मुझे कॉपी पेस्ट करना नहीं पड़ेगा। अब मैं रिटर्न कर लेता हूँ। चलिए अब मैं यू अब मैं यहाँ पर चलता हूँ, लॉग आउट कर लेता हूँ। लॉग आउट करूँगा तो फिर से मैं वही जो मैंने लिंक लिया था उसको कॉपी कर लेता हूँ। देखिए आईडी मेरी वहाँ पर लिखी हुई है। तो अब जैसे ही लॉगिन पेज ओपन होगा तो ये जो आईडी आप देख रहे हो ऊपर वो यहाँ पर फिल्ड है पहले से ट्वेल्व डिजिट्स की, तो हमें इसको भरना नहीं पड़ा, इसमें फिल करना नहीं पड़ रहा है। ठीक है, ये देखिएगा, फिर से दिखाया तो मैं आपको। अब यहाँ पर क्या आ गया, iam user. ठीक है, रूट यूजर का यहाँ से हट गया है, iam user आ गया। तो यहाँ पर आप पासवर्ड जो है डालिएगा। तो जैसे ही आप पासवर्ड डालेंगे तो यहाँ पर मेरा जो है गलत होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर एक गलती हो रही है। देखिए ये आईडी खुद ही आ जाएगी, आप जैसे ही वो यूआरएल आप डाला करेंगे, ऑथेंटिकेशन, your authentication, यहाँ पर कुछ गलत लिख रहा हूँ मैं, तो पासवर्ड तो मेरा ठीक जा रहा है, मुझे लग रहा है कुछ गलत मैं कर रहा हूँ। चलिए देख लेते हैं फिर से। तो sign as iam user आ रहा है इसमें, ठीक है, मैं पासवर्ड डाल देता हूँ, अभी भी रॉन्ग दिखा रहा है। मुझे लग रहा है कि मैंने यहाँ पर एक चीज़ गलत किया है, और वो है पासवर्ड तो मैं ठीक ही डाल रहा हूँ। तो देखिए अब रूट वाली जो इस रूट साइन इन में जो रूट वाला आता था वो यहाँ पर नहीं आएगा। इस अगर आप इसको यूआरएल जैसे ब्राउज़र पर डाला उस यूआरएल को आप डालेंगे तो ठीक है। मैं थोड़ा, मैं यहाँ पर ओके, ये गलत नाम दे रहा हूँ मैं, मैंने जो क्रिएट किया था वो I am Ajay किया था। ठीक है, पासवर्ड ठीक था, यूजर का जो नाम था iam user का नेम वो गलत डाला था, मैंने ओके किया। तो अब यहाँ पर दो हमारी एक पॉलिसी और सेट हुई थी नेम चेंज करने के लिए। तो अब आप वो पूछ रहा है कि ओल्ड पासवर्ड यहाँ डाल दीजिए। ठीक है, ओल्ड पासवर्ड आपको यहाँ डालना है और न्यू पासवर्ड आपको सेट करना है। तो कर लेते हैं, नया पासवर्ड सेट कर लेते हैं। ठीक है, कंफर्म कर लेते हैं, डोंट सेव। अभी अभी क्या हुआ इसमें कुछ मिस्टेक थी, दोबारा से चेक कर लेता हूँ मैं। बिल्कुल ठीक से डालना है, ओल्ड पासवर्ड आपका डालना है यहाँ पर और न्यू पासवर्ड जो आप देना चाहते हैं वो। ठीक है, अब मैं कर लेता हूँ क्लिक कंफर्म पर, तो अभी बिल्कुल ठीक चला। अब हम करेंगे साइन इन पर कंसोल पर लॉगिन। तो अब लॉगिन करेंगे तो क्या आएगा देखते हैं। मैंने लॉगिन किया तो यहाँ डिजिट जो थी वो गायब होगी। क्यों होगी? क्योंकि मैं यूआरएल का मैंने यूज नहीं किया है। ठीक है, अगर मैं यूआरएल का यूज करता तो मुझे डिजिट वहाँ पर लिखी हुई मिलती। ठीक है, अभी नहीं मिली है तो मैं चलिए मैं यूजर का नाम और पासवर्ड डाल देता हूँ, फिर देखता हूँ क्या होता है। तो मैंने यहाँ पर यूजर का नेम और पासवर्ड डाला, साइन इन किया तो कोई बात नहीं, नहीं आपको वो देखिए यहाँ से ये लॉगिन हो गया। आपको वहाँ पर डिजिट आप वो जो नंबर मिला है वो आपको डालना पड़ेगा ऊपर, उसे डाल कर ज़रूर देखना जो आपने सेव किया था, ठीक है। तो अब आप, मैंने दिखा दिया राइट में I am user ने लॉगिन किया तो ऊपर आप देख पा रहे हैं I am Ajay करके लिखा हुआ है ऊपर राइट साइड में। देखिए एक यूजर हमारा यहाँ पर यूजर्स में वन यूजर आ रहा है, ठीक है, यूजर्स के अंदर तो आप देख पा रहे हैं, ये देखिए I am user five minutes ago, okay. इस तरह से आप custom password आप सेट कर सकते हैं I am user create करते हुए। तो यहाँ पर अब मैं यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं सारी चीज़ें। अकाउंट सेटिंग में जाएंगे तो पासवर्ड पॉलिसी, यूजर ग्रुप में जाएंगे तो ग्रुप, अभी तो हमने ये चीज़ हमने यूज नहीं किया है, ठीक है। नॉर्मल हमने यूजर क्रिएट करना सीखना है अभी, तो वो हमने देखा है। डिलीट यहाँ से कर सकते हैं, डिलीट पर क्लिक करता हूँ, यूजर नेम पूछ रहा है, आप बटन पर क्लिक करेंगे और ये यूजर डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों इतना था, आप यूजर क्रिएट भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। तो आगे बहुत काम आने वाला है। तो हमने सीखा I am user को क्रिएट करना, custom password बनाना। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो अब देखते हैं हम कैसे आएगा पास पेज, ओके। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो बहुत बहुत स्वागत है, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। देखिए यूजर्स में अब जीरो आ गया है और मैं मेन यूजर में चला गया हूँ, जो रूट यूजर में चला गया हूँ, लॉगिन कर लिया मैंने। तो यहाँ से देखता हूँ तो यहाँ पर यूजर्स में जीरो हो गया, ठीक है, वो हमने डिलीट कर चुके हैं। भाई इतना ही वीडियो था दोस्तों, और I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।